मानो या ना मानो पहला उपाय धन से संबंधित कटनायों से चुटकारा पाने के इए धातू से निर्मेद कच्छुआ और मचली रखना शुमाना जाता है ऐसा करने से घर में धन का आगमन होता है दूसरा उपाय घर के उस अस्थान में जहां परिवार के सदस्य सबसे अधिक समय वैदीर करते हैं महापर्चान्दी या तामे का पिराविर रखने से आय के साधनों में पढ़ोतरी होती है और बैसों की कमी नहीं होती तीसरा उपाय घर के मुख्य द्वार पे लक्ष्मी माता और भगवान खुबेर या स्वास्तिक चिन की तस्वीर लगाने से धन का भाव नहीं होता है चौता उपाय घर में वास्तु दोश होने के कारण भी धन की तंगी रहती है इसलिए वास्तु दोश को दूर करने के लिए घर में वास्तु भगवान की प्रतिमा या तस्वीर रखने से लाब होता है साथ ही धन की तंगी से छुटकारा मिलता है पाच्वा उपाय मिट्टी का छोटा घडा या सुराही को पानी से भर कर घर के उत्तर दिशा में रखने से पैसो की तंगी नहीं होती इसलिए इन्हें कभी खाली न रहने दे छटा उपाय घर की दक्षिर पशिर दिशा में पंच मुखी हनमान जे की प्रतिमा या तस्वीर लगाकर निर्टे पूजा करने से बरकत होती है तो दोस्तों ये हैं वो 6 चीजे जिने घर में रखने से कभी नहीं होती पैसो की कमी आप हमारे इस वीडियो को लाइक कीजे और हमारे चैनल मानो या ना मानो को सबिस्क्राइब कीजे देखते रहिए मानो या ना मानो